नमस्कार सौगत है Google Ads Tutorial Class in Hindi में और आज मैं आपको सिखाऊंगा कि Google Ads मतलब PPC Campaign चलाना से पहले आपको कुछ ऐसा नौलज़ की जुरुए थे जो आपको बिस्मोस को quickly grow कर सके हैं प्रेंग एक successful PPC Expert बढ़ने से पहले या अगर आप एक खूद PPC Expert हो तो ये वीडियो पूरा देखिए मैं इसका बार में बहुत कुछ knowledge में आपको देना वाला हूँ कि आपको प्लान और सिस्टेम के मुताबिक आपको Google Ads Campaign चलाना चाहिए Google Ads Campaign दुनिया के सबसे number one ऐसे paid campaign टूल है जो दुनिया की 90% internet की world की अंदर ये share market capture करके रखा है और ये टूल इस्तमाल करके आप कैसे आपको business को grow कर सकते हो कैसे आपको website के grow कर सकते हो ये सारे details लेकर मैं आज बातचीत करूँगा फ्रेंड पूरा वीडियो देखेंगे तो I hope ये वीडियो देखने के बाद आप बहुत कुछ ऐसे information आपको मिल जाएंगे जो आपका business के लिए ज्यादा तो ज्यादा benefit होगा फ्रेंड तो मैं सौगात करता हूँ और मैं सुरुवात करता हूँ Google Ad I mean Google AdWords PPC Campaign के कुछ information जो आपको business को फायदा दे सकते हैं तो यहाँ पर आपको यह जानना होगा कि जब आप Google AdWords I mean PPC Campaign चला रहे हो तो क्या आपको यह benefit दे सकते हो चके आपने बहुत सरे ऐसे PPC Expert को hire का लिया और वो आपको benefit नहीं दे पाए राइट प्रेंट मैं आपको थोड़ा से याद देना दूँ मैं भी एक professional PPC Expert हूँ Google Ads campaign के उपर में बहुत सारे client को ऐसे loss profitable जो चलने वाला business से उसको मैं profit दे चुका हूँ यही Google Ad use करके तो आपको यह जानना होगा कैसे तरके से आप Google AdWords को use करके आप आपका business को benefit ले सकते हो और इसके लिए मैं कुछ option में रखा हूँ प्रेंट आपको घवड़ने के कोई जुरूत नहीं बिकोज यहाँ पर Google Ad campaign चलाने के लिए आपको पाड़े 40 रूपीज और यह सबसे बड़ा benefit है आपको इतना huge और lots of money यहाँ पर invest करने की कोई जुरूत नहीं तो friend मैं यहाँ पर आपको बता सकते हूँ कि अगर आप 40 रूपीज करके भी ad campaign चलाएंगे तो आपको business के लिए business बन जाएगा इसके बाद आते friend Google Ad एक ऐसा platform tool से जहाँ पर आप आपका ad campaign के दोरा आपका business का brand awareness बढ़ा सकते हो जैसे popularity market के अंदर आप बढ़ा सकते हो for example मान के दिले जब Amazon market के अंदर आया था तो Amazon कोई ऐसे offline marketing जादा नहीं किया था वो जादा से जादा फोकास Google के अंदर और Google के अंदर Google Ads 2 जहे यही इस्तमाल करके जादा से जादा वाणले जुनिया के अंदर वो सच्छे बड़ा अभी e-commerce website बन चुका है और आप जानते हो Amazon से कोई ना कोई एक प्रोड़क्त आप जुरूर ओडर किया है राइट इसके बाद आता है SEO result, faster SEO result, क्या करेंगे जब आपको website की Google top test में ऐसा ही organic SaaS result पे नहीं आ रहे आपका keyword जादा से जादा रैंक नहीं कर रहे तो इसके वजए से आपको Google Ads भी benefit दिता है हाँ दोस्तों य यह मिन कोई भी keyword हो सकते है जैसे for example food restaurant near me या dental clinic service in Kolkata या आप दे सकते है पैकासन मोबास company in Pune ऐसा ही करके अगर आपको website के अंदर keyword आप यूज करते हो यह आपको business के relevant keyword है वो keyword अगर performance नहीं करे Google top test में नहीं आरे तो मैं आपको साल्जिशन करते हो के Google Ads जो टूल है एपेड campaign के दोरा वही same keyword आप ad campaign लगा कर आप बहुत जल्द से जल्दी SEO के result ले सकते हो जो बिल्कुल आपको in future जब rank perfect हो जाएगा तो आपको ad campaign देने की पैसे की देने की कोई जरूत नहीं है इसके बाद हाते है आउट rank your competitor ads आउट rank your competitor ads मतलब क्या समस्त में आता है यह बात है मान आउट के लिए आप एक competitor के साथ competition करें हो right competition करने के बाद आप कई तरह के से भी SEO की result की हिजब से organic result की हिजब से आप competitor को आगे नहीं जा पा रहे हो right तो ऐसा ही situation अगर खड़े होंगे आप competitor से जब मोकाविला नहीं कर पा रहे हो तो मैं solution करूँगा competitor से आगे जाने के लिए आपको PPC I mean Google Ads tool इस्तमाल करना बहुत जोरी और important भी है right इसके बाद आता है friend influence the audience to make the purchase friend आप आपका business के लिए perfect audience सुनिये और ज्यादा से ज्यादा quickly आप आपका business के जो sales है जो services है और लोगों तक पहुँचा है friend कैसा होगा अगर आप accurate information जो सरफ के सरफ खाना पसंद करता है जो अलग-अलग restaurant के खाना पसंद करते है या हो सके के photography जदा तर जदा पसंद करते है वो लोग camera खरीदना चाहते तो कैसे होगा अगर आप एक photography event arrangement करना चाहते हो या workshop arrangement करना चाहते हो तो उन photographer को आप particularly target बनाकर आप आपका Ad और Audience को आप Parcels कर सकते हो। यह सबसे ज़्यादा बड़ा एक Benefit का Rules है। Prophet, SEO के लिए आप टेस्ट कर रहे हो, टेस्ट कर रहे हो, टेस्ट कर रहे हो, मैं कहता हूँ, SEO जब इतना टेस्ट कर लिया, तो SEO के साथ साथ आपzh Сबrama Google Ads भी टेस्ट करना चाहिए. जब भी अब Google Ads टेस्ट करेंगे, तो I hope आप बहुत जल्दे से जल्दे आप winner बन जाएंगे और इसलिए मैं कहता हूँ कि आप जुरूर ये rules follow कर सकता हूँ. इसके बाद आता है कि A-B testing मान के इसलिए आप एक ad campaign चला रहे हो उसके अंदर आपको CTR I mean click drop rate बहुत कम है आप फिर भी एक नए ad campaign चला दिया फिर पर हाँ इसके अंदर आपको और एक logic मिल जाएंगे जहाँ पर आपको keyword देखने को मिलेंगे जो keyword के अंदर आपको सब्चे ज़्यादा click आ रहे है तो एही ही चब्चे आप एक campaign चला सकते हो राइट फ्रेंट और इसके बाद सब्चे जो latest है remarket audience with the best deal प्रेंट आप जानते हो इंटरनेट की दुनिया में कोई भी एक user तुरंत ad देखने के बाद वो process नहीं करते हैं उसके थोड़ा सा information जरूर इधर उधर करके कालेट करके ओ information का बारे में details एक कट्टा करते हैं फिर जाके ओ प्राइस खरेदने के लिए उसका दिल एक दम 100 पर 100% fix हो जाते हैं इसलिए remarketing आपको करना जरूरी है आपका audience को target करिए remarketing करिए और I hope आपका business सबसे ज़्यादा देना वाला है इस industry के अंदर तो I hope friend मैं आप आपको पूरा detail समझ डेप आया हूँ कि आप कैसे Google Ads यूज़ करेंगे आप पहले अगर आप एड यूज़ करेंगे तो मैं professional एक PPC expert बनकर मैं आपको suggestion करूँगा कि अगर आपको website के issue करने की भी plan है तो please आप जो issue के लिए जो keyword आप चूज़ कर रहे हो वही keyword ज़रूर आप Google Ads के अंदर लगाया है क्योंकि इसके साथ चाद आपको क्या होगा issue के benefit भी मिल जाएंगे और आपको lead भी तुरण मिल जाएंगे और आपको ad top page में डेखने को बहुत मौका मिल जाएंगे फ्रेंट ये सारे सी सुरून्स और ये conversions ये lead तब complete होगा अगर आपको website के अच्छा अच्छा content सही तरह के से होगा फ्रेंट आई होब मैं Google IST 12 class in Hindi में आपको पूरा details दे पाया हूँ अगर इसमें कई भी कमी है या आप कुछ ऐसा point है जो आप समझ नहीं पारे तो प्लीज comment करके या like करके या मेरा यहाँ पर नमर के जो hotsup है यहाँ पर hotsup करके भी मेरा साथ बातचित कर सकते या मेरा चैनल को subscribe करके मेरा साथ जोड़ भी सकते हैं अपनी important time देने के लिए आपको बहुत बहुत सुक्रिया मिलते हैं और एक वीडियो को साथ तब तक आप हैपी रहिए खुशी रहिए जाए हिंद बंदमात्राव